अभी कुछ दिनों पहले किसी भाई ने, व्यूअर ने कमेंट किया था कि अगर नॉमिनी की भी डेथ हो जाए और लीगल हेयर की भी डेथ हो जाए एक साथ, मतलब इन्वेस्टर की डेथ तो हुई हुई, जो भी लीगल हेयर थे वो भी चले गए साथ में और नॉमिनी भी साथ में चला गया, तो पैसा का क्या होगा? तो देखिए, यहाँ पे ऐसा काफ़ी सारा पैसा बैंक्स के अंदर और mutual funds के अंदर, डीमेट अकाउंट्स के अंदर एंड यहाँ पे शेयर होल्डिंग के रूप में मतलब बहुत पैसा पड़ा हुआ है। कुछ एक सर्टेन लिमिट के बाद ये जो पैसा होता है वो जैसे mutual fund में investment है, काफ़ी समय तक पैसे की investment है, तो अगर जानकारी नहीं मिली कि हाँ इन इन्वेस्टर की डेथ हो गई, मान लो एक लाख रुपए मैंने आज इन्वेस्ट करके छोड़ दिया और mutual fund कंपनी को अगर पता ही नहीं चलेगा कि मेरी डेथ हो चुकी है तो वो तो पैसा इन्वेस्टेड ही रहेगा। लेकिन अगर ये जानकारी उनको मिल जाती है कि डेथ हो चुकी है लेकिन फिर भी नॉमिनी नहीं आता, न लीगल हेयर आता है, तो कुछ सर्टेन ईयर्स तक उस पैसे को इन्वेस्टेड रखा जाता है, उसके बाद वो जो पैसा है वो मूव कर जाएगा इन्वेस्टर प्रोटेक्शन फंड के अंदर में। और ऐसा हजारों करोड़ों में, कुछ लाख नहीं, कुछ करोड़ नहीं, हजार करोड़ में पैसा अनक्लेम्ड पड़ा हुआ है mutual fund और बैंक्स के पास। तो ये रियल है, ऐसा होता है। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि investment के बारे में जानकारी ही नहीं होती है घर वालों के लिए, इसलिए भी वो पैसा पड़ा रह जाता है। तो आप लोग investment करते हो तो जानकारी जरूर दो। इसके बाद जो नया नियम आया है जिसके बारे में हम बात करते हैं, तो सेबी ने आपकी बात सुन ली है। अब demat account and mutual fund के अंदर आप 10 अलग-अलग लोगों को नॉमिनी बना सकते हैं। पहले ये जो लिमिट थी वो 3 पर्सन्स की थी, मतलब 3 लोगों को आप नॉमिनी बना सकते थे। अब आप 10 को नॉमिनी बना सकते हैं, डीमेट अकाउंट में भी और mutual fund में भी। और यहाँ तो ये भी होता है कि आप परसेंटेज भी डिसाइड कर सकते हो कि किस नॉमिनी को कितना परसेंट पैसा मिलना चाहिए, तो ये भी काफी अच्छी चीज होती है। यहाँ पे सेबी ने फिर से एक बार क्लैरिफाई कर दिया है कि नॉमी एक तरीके, नॉमिनी एक तरीके का बस ट्रस्टी है, आ, वो एक तरीके का मतलब गार्जियनशिप वहां पे देख रहा है कि हाँ पैसा ठीक ठाक रहे जब तक लीगल हेयर के पास नहीं जाता है। अगर लीगल हेयर और नॉमिनी दोनों सेम पर्सन है तब तो बहुत बढ़िया बात है, बहुत आसानी से एसेट्स ट्रांसफर हो जाएंगे नॉमिनी के नाम पे और आप अपना इन्वेस्टेड रहोगे। लेकिन अगर लीगल हेयर कोई और है और मान लो लीगल हेयर अभी अंडर 18 है या कुछ भी रीजन से लीगल हेयर वहां पे नहीं क्लेम करता है, तो जो एसेट्स हैं वो इजीली नॉमिनी के नाम पे ट्रांसफर हो जाएंगे और फिर वो नॉमिनी के पास हो जाएगा। ये है ज्वाइंटली अकाउंट होल्डर में अगेन रूल ऑफ सर्वाइवर, मतलब जो भी बचता है उसका वो पैसा हो जाता है। मान लो दो लोगों ने मिलके पैसा जमा किया, अब एक का पूरा खानदान ही अगर खत्म हो गया तो जो दूसरा बचा है उसी को वो पैसा मिलेगा। मतलब जो भी ज्वाइंट investment हो रही है उसमें जो भी लास्ट में बच जाए, समझो अगर पहले ही उन्होंने पैसा निकाल लिया तो अच्छी चीज है, नहीं तो अगर एक जनरेशन गैप हुआ या फिर दो जनरेशन भी गैप हुआ तो लास्ट में जो बचा हुआ है उसी के पास वो पैसा जाएगा। इसके अलावा सेबी ने कहा कि ट्रांसमिशन का जो प्रोसेस है उसको वो और ज़्यादा इजी करना चाह रहे हैं, मतलब चाह क्या रहे हैं, इजी और कर रहे हैं और उसको सीमलेस कर रहे हैं कि जो ट्रांसफ़र हो एसेट्स का डिसीज पर्सन के नाम से, नॉमिनी के नाम पे, वो और ज़्यादा स्ट्रीमलाइन हो। यहाँ लेस से लेस पेपर वर्क्स की ज़रूरत पड़े। आ, कुछ उन्होंने एक U I D, unique identification वाला नंबर और आपका पैन नंबर और पासपोर्ट या आधार, ये सब डॉक्यूमेंट आप जमा, मेनली आधार और पैन ही जमा होता है और इसी की वहाँ पे ज़रूरत होती है। तो ये पूरी जानकारी थी इसके बारे में। तो अब जबकि आप अप टू टेन नंबर तक नॉमिनी ऐड कर सकते हो, तो मुझे नहीं लगता अब ऐसी सिचुएशन बनेगी कि पूरा का पूरा दस लोग नॉमिनी और एक ग्यारहवां इन्वेस्टर, सब एक साथ ही सबकी डेथ हो जाए। तो अब कोई ना कोई तो उसको क्लेम करने वाला मिल जाएगा अगर जानकारी हुई नॉमिनीज के पास कि हाँ हम नॉमिनी हैं इस investment की। तो वैसे भी देखो, जानकारी न होने के कारण ही पैसा पड़ा रह जाता है, नहीं तो अगर जानकारी हो तो मान लो एक इन्वेस्टर है, उसके माता पिता है, उसकी वाइफ है, उसके बच्चे हैं, इतने लोगों में से ऐसा नहीं कि सब लोग की एक साथ ही डेथ हो जाए, कोई ना कोई तो बचेगा उस पैसे को क्लेम करने के लिए। अगर मान लो ये पूरी फैमिली खत्म हो जाती है तो उसके भाई की फैमिली होगी या बहन भी होगी, तो कोई तो जरूर बचेगा फैमिली में जो उस पैसे को क्लेम करे। लेकिन रहता क्या है कि जानकारी ही नहीं होती। यहाँ तो जो इन्वेस्टर है वो अपनी फैमिली में तो जानकारी देती ही नहीं है investment की, और यही सबसे बड़ी दिक्कत हो जाती है। अगर आप लोग भी ऐसी गलती कर रहे हो तो investment की जानकारी अपनी फैमिली में दो, नॉमिनी बनाया है, लीगल हेयर बनाया है, जो भी सब कुछ जानकारी दो, ताकि कोई भी अनफॉर्चुनेट अगर सिचुएशन आती है तो जो पैसा आपने जमा किया है वो आपके परिवार के काम आ सके। उम्मीद है इन्फॉर्मेशन हेल्पफुल होगी। कोई क्वेश्चन क्वेरी है तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ लेना।